नागौत थाना अंतर्गत लड़की को बर्गला कर ले जाने वाले जिहादी पर कड़ी कारवाई की मांग पर अड़े परिजन उन्होंने निवेदन कर थाना के माध्यम से पुलिस अधीक्षक महोदे को लेट किया है कि नागौत से हिंदू परिवार की लड़की को 50,000 रुपे और कान के टॉप्स के साथ नजीराबाद के लड़के मुसल्मान द्वारा ले जाया गया है जो कि घर में परिजनों से कई बार फोन से बात कर धमकी भी देता है उन्होंने यह भी बताया वह अपना नाम सिद्धी की बताता है और उसकी फोटो भी परिजनों द्वारा पुलिस को सौपी जा चुकी है परंतु 15 दिन बीच जाने के बाद भी पुलिस लड़की को सकुशल लाने में विफल है परिजनों ने यह भी कहा समय वीडियो कॉल के दौरान लड़की को देखा गया वीडियो देखने के बाद हिंदू परिवार की लड़की के साथ जबर्दस्ती करने का दर सता रहा है परिजनों की इस बात को बजरंग दल द्वारा SDOP को ग्यापन सौपा गया तथा मान की गई बजरंग दल के द्वारा कहा गया लड़की को जल से जल परिजनों को सुपोर्ट किया जाए और परिजनों के बताए हुए बात पर आरोपी के उपर कड़ी कारवाई की जाए अन्यता बजरंग दल आंदोलन के लिए हिंदू समाज के साथ बराबर खड़ा रहेगा उसको न्याय दिलाने की मान करता रहेगा साथ ही बजरंग दल ने ग्यापन दिये जाते समय तियाई के द्वारा अभध्र व्यवहार किये जाने पर कड़ी आपती दर्च कराई है उन्होंने यह भी कहा थाना प्रभारी द्वारा थाने में आए हुए फर्यादियों और उनके सहयोगियों के साथ अभध्रता करना निंदनी यह है सतना से शुभं शुकला की खबर चिसे बात नहीं करें और यहां है फ़िजिस के आपक से अंक्रस्च नहीं है कि आपको अपन के लिए तरीका नहीं है परिए नियुक्त का तो प्रद्वकर एफ इस ईत्राइब आफ करें पर्द्वारई और बात करें, जुकत करें.